दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप WhatsApp पर डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमर को कैसे हटा सकते हैं, उसको कैसे बंद कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आप किसी से भी अगर WhatsApp पर चैट करते हैं, जैसे कि न्यू नंबर से भी अगर आप चैट शुरू करते हैं किसी से, तो आपको इस टाइप से दिखाता है, जैसे यहाँ पे कि आपका टाइमर लगा हुआ है और मैसेज जैसे कि है इतने टाइम बाद जो है डिसअपियर हो जाएंगे। तो ये आप इसको कैसे हटा सकते हैं, इसके लिए आपको अपने WhatsApp को ओपन कर लेना है और ऊपर थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आप सेटिंग्स पे क्लिक करिए। सेटिंग्स में जाएंगे, आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्राइवेसी का, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन दिखेगा डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमर का। आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करेंगे तो आपके में हो सकता है ट्वेंटी फोर आवर्स लगा हो, सेवन डेज़ या नाइन्टी डेज़, कोई भी ऑप्शन लगा होगा। आपको सिंपली ऑफ पर क्लिक करना है और ये बंद हो जाएगा। आपके में डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमर जो होता है वो बंद हो जाएगा। और अब आप किसी से भी चैट करेंगे तो आपको जो इस टाइप से दिखाता था ये नहीं दिखाएगा। बट अगर आपने केवल किसी एक ही बंदे पे लगाया है तो आपको क्या करना है, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको उसका इस टाइप से इस मैसेज एक दिखाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ जैसे मेरे में ये दिखा रहा है। आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे आपको एक ऑफ का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिए तो ये बंद हो जाएगा। तो अगर आपने इंडिविजुअली लगाया था तो आप इस टाइप से बंद कर लीजिए। अगर आपके सेटिंग से ही लगा है, आपको उसको बंद करना है तो आप सेटिंग से जाकर के बंद कर लीजिए। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।